नमस्ते बच्चों, आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। इस चैनल पे पाँचवीं कक्षा से दसवीं कक्षा तक सब सब्जेक्ट के वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। कक्षा पाँचवीं, विषय हिंदी सुलभ भारती। बच्चों, आज हम नंदनवन पृष्ठ क्रमांक दोन का पाठ सीखने वाले हैं। इस चित्रपाठ में कई पशु पक्षी दिखाए गए हैं, साथ में प्रणाम, स्वागत आदि शब्दों का परिचय दिया गया है। उन्होंने शुरुआत में कहा है, पौधे लगाओ पेड़ बचाओ। बच्चों, पौधे ही बड़े बनकर पेड़ बनते हैं, इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाने चाहिए, साथ ही पेड़ों की रक्षा करनी चाहिए। पेड़ों से हमें शुद्ध हवा मिलती है। बच्चों, यह जंगल का चित्र है जहाँ बड़े-बड़े पेड़ हैं। हम सबको पहले मिलने आ रहा है तोता। तोता हमें कहता है नमस्ते। उसके बाद हमारा स्वागत करने आ रही है तितली। तितली क्या कर रही है? स्वागत है। तितली के साथ है खरगोश और वो हमें नाचो गाओ यह कह रहा है। खरगोश के पास खड़ी है लोमड़ी और वो हमें कह रही है हम साथ साथ हैं। और हाथी दादा कह रहे हैं कतार में चलो। पृष्ठ क्रमांक तीन पर लिखा है हरियाली में खुशहाली। बच्चों, पौधों से हमारा जीवन हरा भरा रहता है। जब तक पर्यावरण में हरियाली है तब तक हमारे जीवन में खुशहाली रहती है। पेड़ हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। जंगल अधिक होने से वर्षा होती है। जंगलों को काटने से ही अकाल और बाढ़ के खतरों का सामना करना पड़ता है, इसलिए पेड़ बचाना बहुत जरूरी है। बच्चों, इस चित्र में जंगल, डोंगर, झरना, पेड़, पशु पक्षी दिखाए गए हैं। चिड़िया हमें क्या कर रही है? प्रणाम, नमस्ते। पेड़ों के पीछे एक हिरन दिखाई दे रहा है। नीचे पानी में दिखाई दे रही है मछली। बच्चों, मछली पानी में रहती है, वह हमें क्या कर रही है? जल ही जीवन है। जल पीकर हम अपनी प्यास बुझाते हैं। मनुष्य ही नहीं, सभी प्राणियों, पेड़ पौधों, जीव जंतुओं का जीवन जल पर ही निर्भर है। यदि जल न हो तो कोई जीवित नहीं रह सकता, इसलिए कहा जाता है जल ही जीवन है।
बगुला क्या कह रहा है? नमस्कार। आगे दो मेंढक एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं। वह कह रहे हैं, आओ खेले। मेंढक के पास भालू खड़ा है। आगे पानी में मगरमच्छ दिखाई दे रही है। बच्चों, हमें पेड़ लगानी चाहिए और पेड़ों की रक्षा करनी चाहिए। पर्यावरण को संतुलित रखने के लिए पेड़ पौधे महत्वपूर्ण हैं। साथ ही पशु पक्षी की भूमिका भी बहुत महत्वपूर्ण है। हमने बहुत सारे पशु पक्षियों की जानकारी ली। बच्चों, परीक्षा में आपको इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। प्रश्न पहला, नंदनवन में हमारा स्वागत कौन कर रही है? उत्तर, नंदनवन में हमारा स्वागत तितली कर रही है। प्रश्न दूसरा, तोता क्या कह रहा है? उत्तर, तोता नमस्ते कह रहा है। प्रश्न तीसरा, मछली क्या कह रही है? उत्तर, जल ही जीवन है, ऐसा मछली कह रही है। प्रश्न चौथा, कतार में चलने के लिए कौन कह रहा है? उत्तर, हाथी कतार में चलने के लिए कह रहा है। पांचवा, मेंढक हमें किस लिए बुला रहे हैं? उत्तर, मेंढक हमें खेलने के लिए बुला रहे हैं। अगला प्रश्न, लोमड़ी क्या कह रही है? उत्तर, हम सब साथ साथ है, ऐसा लोमड़ी कह रही है। बच्चों, आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करो। Thank you.